अगला प्रश्न है समानतर चतुर भुज A, B, C, D के सिर्ष A, B, C क्रमसह 8 प्लस 5 आयोटा, माइनस 7 माइनस 5 आयोटा तथा माइनस 5 प्लस 5 आयोटा द्वारा निरूपित होते हैं तथा सिर्ष का मान D है तो D का नर्देशांक या D का मान हमें ग्याद करना है तो चलिए इसके हल पर चलते हैं तो पहले हम एक rough sketch बना लेते हैं कि ये एक समानतर चतुर भुज है मान लेते हैं कि ये A है आपने सम्मिष संख्या को क्रमिक युग्म के रूप में लिखना सीखा है तो A को हम लिख सकते हैं 8,5 यदी ये B है तो ये है minus 7 minus 5 और यदि यह C है तो यह है minus 5 plus 5 और D का मान मान लेते हैं कि यह x, y है माना D x, y है तो समानतर चतुरभुज के जो गुनधर्म होते हैं उस में से एक गुनधर्म यह है कि समानतर चतुरभुज के विकरण एक दूसरे को सम Gwen Day करते हैं उसका हम उपयोग करेंगे इसका मतलब यह कि A से A से C को मिला दीजिए और इसी तरीके से B और D को मिला दीजिए तो यहाँ पर यदि इस बिंदू का निर्दसांग T हो तो C T equal to T A होगा और T D equal to T B होगा तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं चूंकि समांतर चत्रभुज के विकर्ण एक दूसरे को समध्विभाजित करते हैं अतह यहां से देखिए B और D का मध्य बिंदू है T तो आपको यहाँ पता है कि यदि कोई बिंदू का निर्दसांग P X1 Y1 हो और Q X2 Y2 हो तो इनका मध्य बिंदू X equal to होता है X1 plus X2 upon 2 और इसी तरीके से Y होता है Y1 plus Y2 upon 2 यह मध्य बिंदू की निर्दसांग का सूत्र है तो B और D तो देखिए B का X निर्दसांग है minus 7, D का X निर्दसांग है X upon 2 यह इसका X निर्दसांग हो गया इस T बिंदू का B और D का मध्य बिंदू है इस वाज़ा से फिर इसका Y निर्दसांग minus 5 और यह plus y upon 2 equal to a और c का मध्य बिंदू यह a है और c का मध्य बिंदू भी t है तो इसका एक्स नेदर शांग क्या होगा 8 minus 5 यह minus 5 पहले से इस वज़ा से minus 5 upon 2 और यह 5 और यह 5 5 plus 5 upon 2 तो इस तरह से जब हम इसको और आगे हल करेंगे तो आपको मिल दाएगा minus 7 plus x upon 2 और इसे आप लिख लिजे y minus 5 upon 2 equal to 8 minus 5 यह आपको मिल दाएगा 3 by 2 5 plus 5 upon 2 तो 5 plus 5 upon 2 तो 10 upon 2 और इसे हल करेंगे तो मिल दाएगा आपको 5 तो आगे हल करें इसे तो इसका x नजजशांक और इसका x नजजशांक बराबर होगा तो हम लिखेंगे तुलना करने पर x minus 7 upon 2 equal to 3 upon 2 यह 2 और 2 cancel हो जाएगा ultimately मिलेगा x minus 7 equal to 3 और x equal to 3 plus 7 यहां से मिल रहा है x equal to 10 यह हमें x का मान मिल चुका है दूसरा है y minus 5 upon 2 equal to 10 upon 2 यह 2 और 2 cancel हो गया यहां से मिलेगा y minus 5 equal to 10 और y equal to 10 plus 5 और y equal to 15 तो इस तरीके से यह x निर्देशांक और y निर्देशांक मिल गया तो हम लिख सकते हैं d के निर्देशांक 10 15 होगा अगला प्रस्ण है यदि z equal to 3 minus 5 आयोटा हो तो सिद्ध कीजिए z square minus 6z plus 34 equal to 0 तथा इसका उपयोग करते हुए सिद्ध कीजिए z cube minus 10z square plus 58z minus 136 equal to 0 यह मान हमें दिया गया है पहले हमें यह सिद्ध करना है यह जब सिद्ध हो जाएगा तो इसका उपयोग करते हुए हमें यह सिद्ध करना है तो चलिए पहले हम लिख लेते हैं दिया गया है क्या दिया गया है z equal to 3 minus 5 आयोटा देखिए z square minus 6z plus 34 equal to z हमें प्रूफ करना है तो यहाँ पर z square है और minus 6z तो हम यह काम करते हैं कि यह जो 3ac इस तरह पक्षांतर कर लेते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा z minus 3 equal to minus 5 आयोटा अब हम वर्ग कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा z square z minus 3 का whole square equal to minus 5 आयोटा का whole square तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा Z square minus 6Z plus 9 A minus B ka whole square A square minus 2AB plus B square equal to minus है और यहाँ पर इसका square है तो यह हमें plus मिल जाएगा और 5 का square मिलेगा 25 और यह IOTA square तो इस तरीके से Z square minus 6Z plus 9 और यह value आप put करेंगे तो आपको मिल जाएगा minus 25 क्यों IOTA square equal to minus 1 होता है यह इधर आ करके पक्षांतर होगा तो plus हो जाएगा Z square minus 6Z plus 9 plus 25 equal to 0 तो ultimately हमें मिल गया Z square minus 6Z plus 34 equal to 0 तो हमें जो सिद्ध करना था इसका पहला भाग सिद्ध हो चुका है अब हमें Z cube minus 10Z square plus 58Z minus 136 equal to Z proof करना है तो हमें काम करते हैं कि यह जो पद है उसको इससे भाग देते हैं तो हम इसको इसके और एक और बहुपद के गुननखंड के रूप में लिख पाएंगे तो हम भाग देने वाले हैं Z square minus 6Z plus 34 से Z cube minus 10Z square plus 58Z minus 136 को तो देखिए भाग देने के लिए आपको पता है कि दोनों तरफ इस तरफ और इस तरफ चर रासी के घातों के घटते हुए करम में हम संख्याओं को अरेंज कर लेते हैं तो ये घात दो घात एक और शुन्य घात तीन दो एक शुन्य ये सही करम में जमा हुआ है तो Z cube यहाँ पर है और यहाँ पर है Z square तो Z square में किसका हम गुणा करेंगे कि Z cube आ जाएगा तो वो होगा Z तो Z से Z square का गुणा करेंगे आपको मिल जाएगा Z cube फिर इस Z से minus 6Z का गुणा करेंगे मिलेगा minus 6Z square फिर इस Z से 34 का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा 34Z अब आप घटा दीजे तो यह minus चिनना के साथ आएगा और यह minus और minus plus हो जाएगा और यह भी minus हो जाएगा इसका मतलब यह कि ultimately यह जो expression है यह क्या हो गया है Z cube minus 10Z square minus 58Z minus Z cube minus 6Z square plus 34Z यह है अब इस bracket को open करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा Z cube minus 10Z square minus 58Z minus Z cube और यह minus minus का गुणा करके हम लिखेंगे plus 6Z square यह minus और यह plus का गुणा करके लिखेंगे minus 34Z तो यह जो final चिनना आया है उसी को मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है minus और यह plus और यह again minus इसे जब हम आगे हल करेंगे तो देखिए Z cube और Z cube cancel हो जाएगा minus 10Z square और plus 6Z square है इसे जब आप solve करेंगे तो मिलेगा minus 4Z square और यह है 58Z minus 34Z इसे solve करेंगे तो आपको मिल जाएगा plus 24Z और यह जो 136 है इसे हम यहाँ पर लिख लेते हैं अब देखिए यहाँ पर है minus 4Z square और यहाँ पर है Z square तो इसमें हम किसका गुणा करेंगी कि minus 4Z square मिल जाएगा वो होगा minus 4 तो minus 4 का गुणा इस पूरे बहुपत के साथ कीजिए तो minus 4Z square minus और minus plus 24Z और 34 और minus 4 का multiply करेंगे तो आपको मिल जाएगा minus 136 यह पूरा पद और यह पूरा पद सेम है minus करेंगे तो यह plus यह minus और यह plus यह पूरे के पूरे cancel हो जाएगा तो ultimately हम यहाँ पर मिलने वाला है 0 तो इस तरीके से हम लिए लिख सकते हैं कि Z cube minus 10Z square Z cube minus 10Z square plus 58Z minus 136 equal to Z minus 4 into Z square minus 6Z plus 34 और हमें पता है कि यहाँ पर अगर इसे समिकरण एक नाम दे दिया जाए तो Z square minus 6Z plus 34 equal to 0 मिला है तो यह पूरा पत 0 है तो यह हमें Z minus 4 into 0 जब करेंगे तो आपको मिल जाएगा equal to 0 तो इस तरीके से सिद्ध हुआ कि Z cube minus 10Z square plus 58Z minus 136 equal to 0 और यही हमें सिद्ध करना था अब चलते हैं बिंदू पत पर बिंदू पत या लोकस बिंदू दिये गए प्रतिबंद का पालन करते हुए जिस पत पर गती करता है उसे उस बिंदू का बिंदू पत कहते हैं तो आगे हमें प्रस्न मिलेंगे जिस पर हमें बिंदू पत निकालना होगा एक दिये गए प्रतिबंद पर प्रश्ण है सम्मिस्त्र संख्या Z equal to X plus Iota Y का बिंदू पत ग्यात कीजिए यदि इसमें पहला प्रश्ण है mod of 2Z minus 3 equal to 7 इसका हमें बिंदू पत ग्यात करना है तो चलिए हमें दिया गया है Z equal to X plus Iota Y इसे समीकरण एक नाम दे देते हैं और दिया गया है 2Z minus 3 equal to 7 इसे समीकरण दो नाम दे देते हैं यहाँ पर जो Z है उसे हम X plus Iota Y से replace कर देते हैं तो में मिलेगा 2 x plus Iota Y minus 3 का mod equal to 7 इसे जब आप हल करेंगे तो मिलेगा आपको 2 x plus 2 Iota Y minus 3 equal to 7 या फिर 2 x minus 3 plus Iota into 2 Y equal to 7 यह real part को हमने एक सांत लिक लिए और imaginary part को एक सांत लिए और आपको यह पता है कि mod of Z यदि Z equal to x plus Iota Y हो तो mod Z क्या होता है इसको root over x square plus y square या फिर यह होता है real part of z का square plus imaginary part of z का square तो यहां से हम इसका उप्योग करेंगे तो यहां से हमें के मिल दाएगा square root over 2 x minus 3 का square plus 2 y का square equal to 7 अब इसे आगे हल करने के लिए हम work कर देते हैं दोनों पक्षों का तो work करने पर हमें क्या मिलेगा 2 x minus 3 का whole square plus 2 y का whole square equal to 49 अब यह जो पद है इसे आप expand कर लीजे विस्तार कर लीजे a minus b का whole square के form पे है तो यहां से हमें के मिल दाएगा 4 x square plus 9 minus 2 into 3 into 2 12 x plus 4 y square equal to 49 यहां से देखिए 4 x square फिर plus 4 y square फिर minus 12 x plus 9 minus 49 यह जो 49 plus है इदार आ करके left hand side में minus हो जाएगा तो यहां से हम लिख सकते हैं 4 x square plus 4 y square minus 12 x minus 40 equal to 0 पूरे पद में हम 4 से भाग दे सकते हैं या 4 वो भैनिश निकाल सकते हैं तो आप लिखेंगे 4 x square plus y square minus 3 x minus 10 equal to 0 तो 4 तो 0 का equal नहीं हो सकता क्योंकि 4 अपने आप में एक अलग नंबर है तो यहां से में कामिश आएगा x square plus y square minus 3 x minus 10 equal to 0 और यही इस बिंदू का बिंदूपत है आगे चल कर आप देखेंगे कि यह एक वृत्त का समी करण है यदि समिश संख्या z equal to x plus iota हो तो हमें बिंदूपत ग्यात करना है दूसरे प्रस्ण में mod of z minus a plus iota b equal to 3 का तो चलिए आगे हल करते हैं पहली बात है कि दिया गया है उन रासियों को हम पहले लिख लेते हैं z equal to x plus iota y यह दिया गया है और दूसरा है z minus a plus iota b का mod यहाँ पर है equal to 3 इसे समी करण 1 और इसे समी करण 2 नाम दे देते हैं z का मान हम यहाँ से इस पर रख देते हैं तो हमें मिलेगा x plus iota y minus a अब यह bracket open कर रहे हैं तो यह minus a minus iota b हो जाएगा equal to 3 या फिर इसे आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं mod of x minus a वास्तिक भाग को एक साथ और imaginary भाग को एक साथ iota यहाँ पर भी है और iota यहाँ पर भी है तो आपको मिल जाएगा iota into y minus b और इन सब का mod equal to 3 अब mod का मतलब आपको पता है थोड़े दर पहले हमने देखा था यह होता है square root over x square plus y square मतलब square root over real part of z का square plus imaginary part of z का square यह equal to 3 है अब यहाँ पर left hand side में square root है इसे हल करने के लिए हम दोनों पक्षों का work करेंगे तो हमें work करने पर मिलेगा x minus a का square plus y minus b का square equal to 9 और यह भी एक वृत्य का समी करण है जिसका केंद्र है a, b और इस वृत्य की त्रिज्या 3 ही काई है आगे जब आप वृत्य वाला अध्याय पढ़ेंगे तब वहाँ पर आप इसे देखेंगे अगला प्रश्न है यदि आरगंड आरेख पर बिंदू P समिस्र संख्या z equal to x plus iota y को निरूपित करता है तो बिंदू पथ ग्याद कीजिए यदि mod of z minus 2 equal to 2 times mod of z plus 2 हो तो हमें इस बिंदू का बिंदू पथ ग्याद करना है चलिए, हल करते है तो दिया गया है z equal to x plus iota y समी करण 1 mod of z minus 2 to 2 mod of z plus 2 यह समी करण 2 यहाँ पर हम x का मान रख देते हैं समी करण 1 से मान रखने पर x plus iota y minus 2 equal to 2 into x plus iota y plus 2 real part को एक सांथ लिख लेते हैं x minus 2 plus iota y equal to 2 into x plus 2 और फिर plus iota y दोनों पक्षों में mod है दोनों पक्षों का वर्ग भी कर सकते हैं या फिर पहले आप मौड ले लेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा square root over x minus 2 का square plus y square equal to 2 into square root over x plus 2 का square plus y square वर्ग मूल को हटाने के लिए दोनों पक्षों का वर्ग करने पर हमें क्या प्राप्त होगा x minus 2 का square plus y square equal to 2 का square हो जाएगा 4 और यहाँ पर जो quantity यह है x plus 2 का whole square plus y square इसे आगे हल करते हैं तो x minus 2 का whole square मिलेगा x square minus 4x plus 4 plus y square equal to यहाँ पर यह है 4 और अंदर में जो पदा है x plus 2 का whole square करेंगे तो मिलेगा x square plus 4x plus 4 और यह y square यहाँ पर था अब इसे आगे जब हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा x square plus y square minus 4x plus 4 घातों को घटते विकरम में हमने इसको अरेंज कर लिया है इसे जब आगे multiply करेंगे तो मिलेगा 4x square plus 16x plus 16 plus 4y square पूरे पद को left hand side में लेगा यह तो मिलेगा x square plus y square minus 4x plus 4 minus 4x square minus 16x minus 16 minus 4y square equal to 0 तो देखिए यह x square और minus 4x square आपको मिल जाएगा minus 3x square plus y square है और यह minus 4y square है तो आपको मिल जाएगा minus 3y square minus 4x minus 16x तो मिल जाएगा minus 20x यह plus 4 है और यह minus 16 है यहाँ से आपको मिल जाएगा minus 12 equal to 0 पूरे पद को हम minus से गुणा कर देते हैं तो आपको मिलेगा 3x square plus 3y square plus 20x plus 12 equal to 0 यही इस बिंदू का बिंदूपत है जो हमें ग्याद करना था और पिछले प्रस्ण में ही एक दूसरा प्रस्ण है जिसमें हमें ग्याद करना है argument of z minus z1 upon z plus 1 equal to pi by 2 हो तो हमें उस समिसंख्या का बिंदूपत ग्याद करना है तो यहाँ पर यह argument दिया हुआ है तो पहले यहाँ पर जो समिसंख्या दी गई है z minus 1 upon z plus 1 इसे पहले हम सरल कर लेते हैं चलिए हल तो पहली बात यह कि दिया गया है z equal to x plus iota y इसे हम समिकरण 1 देते हैं अब हम पहले z minus 1 upon z plus 1 की value निकाल लेते हैं तो यहाँ पर आप z की value पुट कर दीजे आपको मिल जाएगा x plus iota y minus 1 upon x plus iota y plus 1 यह z1 upon z2 के form में हैं इसे हल करने के लिए आपको परीमेकरण करना होगा हर के संख्या के साथ गुणा और भाग करना होगा हर में यह जो रासी दी गई है इसमें हम क्या करते हैं real part और imaginary part के बीच के sign को change कर देते हैं यहाँ पर plus है तो यहाँ पर minus से replace कर देंगे तो हम हमें उस समय संख्या का सयुग भी प्राप्त हो जाएगा x minus iota y plus 1 upon x minus iota y plus 1 इस संख्या से समय संख्या से हमने गुणा और भाग किया तो इसे आगे आप हल करेंगे गुणा करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा यह देखिए पहले इस x का इस x के साथ गुणा x square फिर minus मिल जाएगा आपको x y यह x से इस iota y का गुणा करेंगे तो iota x y फिर प्लस X इस X का 1 के सांथ गुणा फिर प्लस आयोटा XY यह आयोटा Y का गुणा आप X से करेंगे तो मिलेगा आयोटा XY फिर यह प्लस और यह माइनस आपको मिलेगा माइनस आयोटा Y स्क्वेर फिर आयोटा Y का गुणा आप 1 से करेंगे मिलेगा आयोटा Y फिर minus इस पूरे पत से गुणा करेंगे तो मिलेगा minus iota plus iota y minus 1 upon देखिए x plus 1 यहाँ पर भी और x plus 1 यहाँ पर भी है plus iota y है और यह minus iota y है a plus b into a minus b के form पे है तो इसे आप लेख सकते हैं x plus 1 का square minus iota y का square आगे हल करते हैं minus iota xy और यह plus iota xy यह दोनों पत आपस में कैंसल हो गया इसे तरीके से यह plus x और यह minus x कैंसल हो गया अब आगे जो पत बचा है वो क्या है यह x square है फिर यह iota square y square का पत बचा है plus 2 times iota y देखिए यह वाला पत और यह वाला पत बचा हुआ है और last में है हमारे पास minus 1 upon यह आपको मिल जाएगा x plus 1 का होल square minus iota square करेंगे तो iota square की चुकी value minus 1 होती है यहाँ पर put करेंगे तो मिलेगा आपको plus y square यहाँ पर भी iota square की value आप put करेंगे तो आपको मिल जाएगा x square plus y square plus 2 iota y minus 1 upon x plus 1 का होल square plus y square यह है z minus 1 upon z plus 1 की value या फिर इसे आप इस तरीके से भी लिख सकते है x square plus y square minus 1 यह आपका real part है plus twice iota y upon x plus 1 का square plus y square यह है z minus 1 upon z plus 1 हमें argument निकालना है यदि z1 equal to z minus 1 upon z plus 1 हो तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ z1 equal to this quantity तो यहाँ से हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं x square plus y square minus 1 upon x plus 1 का होल square plus y square यह x का मान है यह वास्तविक भाग है plus iota 2y upon x plus 1 का होल square plus y square यह इसका ही में इनरी भाग है और हम यह जानते हैं कि यदि z equal to x plus iota y हो तो theta equal to होता है tan inverse y by x तो यहाँ पर यदि से हम z1 से replace कर दे और यह x1 y1 से तो यहाँ पर हमें मिलेगा theta equal to inverse y1 upon x1 x1 का मान पूरा यह पद है और y1 का मान पूरा यह पद है तो यदि हम y by x निकालेंगे या y1 upon x1 निकालेंगे तो आपको this upon this मिलेगा हर में यह दोनों पत्समान है यह cancel हो जाएगा आपको मिलेगा 2y upon x square plus y square minus 1 यहाँ पर देखिए कि यह argument of z argument of z minus 1 upon z plus 1 यह हमें गात करना था यह हमें pi by 2 दिया गया है इसका मतलब यह कि यह जो समिस्र संख्या है इसका हमें argument pi by 2 दे दिया गया है तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे 2y upon x square plus y square minus 1 यह equal to 10 inverse y1 upon x1 के तो यदि इन दोनों को हम compare करें तो यह हमें मिल दाएगा 10 pi by 2 हमें क्या मिल दाएगा 10 pi by 2 equal to y1 upon x1 और 10 pi by 2 होता है infinity यह फिर इसे हम लिख सकते है 1 by 0 तो उसका हम यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं इसे हम लिखेंगे 1 by 0 तिरियक गुणा कर दीजे तो 2y into 0 that will be 0 और यह से इसका गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा x square plus y square minus 1 equal to 0 यह फिर आपको मिलेगा x square plus y square equal to 1 और यह एक ऐसे वरित का समीकरण है जिसकी तरिज्जा 1 है और मूल बिंदू के ने अदे शांग 0 है यही बिंदू पाथ हमें ग्याद करना था अगला प्रश्न है यदि mod z equal to 1 हो तो सिद्ध कीजिए 1 plus z upon 1 minus z bar equal to z तो इसे हल करने के लिए हमें समिसंख्या के सयुगमी से संबंधित आउधारणाओं का इस्तेमाल करना होगा तो पहले हम लिखेंगे कि दिया गया है mod z equal to 1 तो यहां से हम ऐसा लिख सकते है क्या दोनों पक्षों का जब वर्ग कर देंगे तब भी हमें mod z square equal to 1 मिलेगा 1 का square 1 और mod z को आप लिख सकते हैं z into z bar समिसंख्या और उसका सयुगमी का दोनों का जब अब गुणा करेंगे तो आपको mod z का square मिल जाएगा तो यहां से हम इसको लिख सकते हैं z into z bar equal to 1 और यहां से हम z bar की value निकाल सकते हैं z की value तो दी गई है mod z की value तो दी गई है अब यहां से z bar निकाल लेते हैं तो z bar equal to मिल जाएगा 1 upon z इसका हम आगे चल कर उपयोग करेंगे यह हमें मान मिल गया है अब यहां पर जो हमें ग्याद करना है 1 plus z upon 1 plus z bar इसे हम ग्याद करने के लिए आगे इसमें value पुट कर देते हैं तो 1 plus z upon 1 plus z bar z bar की value है 1 upon z इसे जब आगे हल करेंगे तो आपको मिल आएगा 1 plus z upon z plus 1 upon z तो ultimately यह पद और यह पद cancel हो जाएगा यह हमें मिलेगा 1 plus z upon 1 plus z bar equal to z और यही हमें सिद्ध करना था दूसरा प्रस्ण है जदी z1 और z2 सम्में से संख्या है इस प्रकार है कि mod of z1 equal to mod of z2 equal to 1 upon mod of z1 plus 1 upon z2 equal to 1 हो तो सिद्ध कीजिए कि mod of z1 plus z2 equal to 1 यह हमें सिद्ध करना है चलिए हल करते हैं तो यह equal to 1 है यह देखिए यह equal to 1 है तो इस तरीके से हम जब इसका वर्ग करेंगे तो mod of z1 का वर्ग equal to mod of z2 का वर्ग बराबर यहां पर हमने जो कंसेप्ट का इस्तेमाल किया था उसका भी इस्तेमाल हम यहां पर करेंगे तो इसे हम लिख सकते हैं z into z bar या फिर z1 into z1 bar equal to z2 और z2 का बार equal to 1 तो यह अंतिम तीन पदों का अगर हम इस्तेमाल करें तो हम यहां से लिख सकते हैं one upon z1 equal to z1 का बार और one upon z2 equal to z2 का बार तो इसलिए हम आगे लिखेंगे one upon z1 plus one upon z2 equal to one यहां पर यह जो one upon z1 है और यहां पर one upon z2 है इसकी value का हम put कर देते हैं तो यहां से हमें मिल जाएगा z1 का बार प्लस z2 का बार equal to one दोनों पक्षों का संभ्मी ले लेंगे तो हमें मिलेगा mod of z1 bar plus z2 bar और यह पूरे का बार equal to one तो इसे और और आगे हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा z1 plus z2 किसी संख्या का संभ्मी का संभ्मी वह समिस्र संख्या होती है इस वज़े से हमें मिल जाएगा mod of z1 plus z2 equal to one और यही हमें सिद्ध करना था तो इस तरीके से हम mod of z1 या किसी समिस्र संख्या के मापांक के गुण धर्मों का इस्तेमाल करके और भी प्रशनों को सरलता से हल कर सकते हैं